CBSE बोर्ड की बची हुई दसवीं और बारहवीं की परीक्षाओं पर सस्पेंस अब खत्म हो गया है। मौजूदा स्वास्थ्य मुसीबत के मद्देनजर CBSE बोर्ड ने बाकी बची हुई परीक्षाएं 1 से 15 जुलाई के बीच कराने का फैसला किया था, लेकिन अभिभावकों ने इस फैसले का विरोध करते हुए Supreme Court का रुख किया था, जिसके बाद आज हालात के मद्देनजर CBSE बोर्ड ने इन परीक्षाओं को लेकर बड़ा फैसला किया है। एक रिपोर्ट देखिए। देश के मौजूदा स्वास्थ्य मुसीबत की वजह से बिगड़े हालात का असर CBSE बोर्ड की बाकी बची परीक्षाओं पर भी पड़ा। इसके बाद CBSE बोर्ड ने स्थगित परीक्षाओं को 1 से 15 जुलाई के बीच करवाने का ऐलान किया था, लेकिन अभिभावकों ने इसका विरोध किया। तब से दसवीं और बारहवीं की बची हुई परीक्षाओं पर सस्पेंस बरकरार था। सबको इंतजार था बोर्ड के जवाब का, जो CBSE को Supreme Court में दाखिल करना था, और आज आखिरकार CBSE बोर्ड ने परीक्षाओं को लेकर Supreme Court में जवाब दाखिल कर दिया है, जिसके बाद मौजूदा हालात के मद्देनजर बोर्ड ने परीक्षाएं कैंसिल करने का फैसला लिया है। इस बात की जानकारी केंद्र और बोर्ड की तरफ से पेश हुए सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने कोर्ट को दी। आपको बता दें, महाराष्ट्र, दिल्ली और उड़ीसा ने भी Supreme Court में परीक्षा कराने में असमर्थता जताने संबंधी हलफनामा दिया है और मौजूदा स्वास्थ्य मुसीबत के कारण CBSE बोर्ड की परीक्षाएं बीच में ही रोकनी पड़ी थी, जिसके बाद बोर्ड ने 1 से 15 जुलाई के बीच परीक्षाओं के आयोजन का फैसला किया था, जिस पर अभिभावकों ने नाराजगी जताई थी और बच्चों की सुरक्षा का हवाला देते हुए Supreme Court का दरवाजा खटखटाया था। Supreme Court ने CBSE बोर्ड की परीक्षाएं रद्द करने पर विचार करने को कहा था, जिसके बाद 23 जून को बोर्ड ने कोर्ट से फैसला लेने के लिए कुछ वक्त मांगा था और आज बोर्ड ने Supreme Court में जवाब दाखिल करते हुए परीक्षाएं रद्द करने का फैसला लिया है, जिसके बाद बच्चों की सुरक्षा को लेकर चिंतित अभिभावकों को राहत मिली है। DBLIVE ki report.